हलो फ्रेंड आज की इस वीडियो में आपको ये बताने जारूं कि कैसे आप अपने वीवोड़ 21T Android वाइल फोन में आप जो है गूगल डिस्कवर सेटिंग को आपना डिसेबल कैसे कर सकते हैं यानि कि ओफ कैसे कर सकते हैं ठीक है और ये गूगल डिस्कवर सेटिंग जो है disable होने के बादी setting कैसे काम करती है आज की इस वीडियो में हम आपको detail में जानकरी देने वालों तो चलिए आप यह वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने mobile phone में setting page open करना है setting page को open कर लिजिए अपने mobile phone में setting page में आपको नीचे आना है या पर आपको यह option मिलेगा lock screen and wallpaper इसे आपको select करना है इसके अगले page में आपको नीचे आपको यह option मिलेगा Google discover गूगल डिसकवर इस option के ठीक सामने आपको जो बटन दे रहा है इस बटन को tap करके आपको इसे off करना है ठीक है इस setting को off करने से पहले मैं आपको कुछ बाते हैं आपर बता देता हूं देखे जब भी आप अपने mobile phone की home screen पर होते हैं जहां पर आपको time दिखाई देता है तो आ आपका ये Google का page open होता है ठीक है तो आप आपको करना क्या है ये जो Google discover setting है इसे आपको off करना है ये बटन जो ब्लैक किलर में off हो जागा यानि की setting disable हो जाएगी अब देखे इस setting off होने के बाद कैसे काम करती है आप अपने mobile phone की home screen पर आईए जहां पर आपको time दिखाई देता है अब आप right में ऐसे slide करेंगे तो आपका जो पहले जो Google का जो page open हो रहता है यहां से अब आपका page open नहीं होगा तो ये Google discover setting जो है डिसेबल करने के बाद इस तरीकी से काम करेगी आपके mobile phone में ठीक है अब मैं आपको ये भी बता देता हूं कि कैसे आपना इस Google discover setting को आप mobile phone में shortcut तरीके से कैसे ढूंड सकते हैं इसके लिए आपको करना क्या होगा ये जो आपके mobile phone का setting page है इसे आपको फिर से open करना है ठीक है setting page को फिर से open कर लीजे setting page में आपको सबसे ओपर ये option मिलेगा search icon इसे select करना है और यहां पर आपको search bar में type करना है Google discover ठीक है जो setting का निय option मिल जाएगा तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया इस setting को ढूंड नेगा आपके mobile phone में